ये देखें टाइलों पे अपनी फोटो इन्होंने चमका करके इस तरह से ये इन्होंने लगा दी है, बाकी कुछ नहीं है, हकीकत जीरो है। आप ये लगे कि देखिए दिल्ली में इस टाइम बारिश के बाद हर साल क्या है, दिल्ली में डेंगू की बहुत बड़ी बीमारी होती है। आप लगे नाले, ये पीडब्ल्यूडी के नाले, Delhi Government के पीडब्ल्यूडी के नाले हैं, ये नाले साफ नहीं है, इनमें डेंगू के मच्छर हैं। कितने बच्चों की हेल्थ पे इफेक्ट पड़ेगा, ये दिल्ली के मुख्यमंत्री और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री केजरीवाल जी को बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि बच्चों के हेल्थ के ऊपर कितना इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन ये लोग शिक्षा के मॉडल की बात करते हैं। हुआ क्या अब तक कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी इतने तेज आदमी हैं, इतने इतने मतलब स्मार्ट हैं कि वो सारे जो भ्रष्टाचार हुए हैं उनमें कहीं भी उनका नाम नहीं है, क्योंकि साइन उन्होंने कहीं किए नहीं। भाई दिल्ली का दिल्ली का मुख्यमंत्री एक ऐसा मुख्यमंत्री पूरे देश में कि जो मुख्यमंत्री तो है लेकिन अधिकार कुछ भी नहीं है अपने पास, सारे अधिकार अपने मंत्रियों को बांट रखे, सारे भ्रष्टाचार की जिम्मेदारी उनको दे के भाई तुम करिए, और कमाई कौन है? मुख्यमंत्री जी है। ये जो शराब कंपनी से पैसा किसने लिया? मुख्यमंत्री जी ने। साइन किसके हुए? मनीष सिसोदिया जी के। उसी तरह चाहे जल बोर्ड का घोटाला हो, चाहे डीडीसी का घोटाला हो, चाहे आप स्कूल की कंस्ट्रक्शन का घोटाला हो, मुख्यमंत्री जी का अपने नाम कहीं नहीं। आपके सत्तर में से बासठ आपके विधायक हैं, आपको किससे डर लग रहा है? आपको क्या अपने विधायकों पे विश्वास नहीं है? इसका मतलब तो यही लग रहा है कि आपके जो साथ के जो विधायक हैं उन पे आपको विश्वास नहीं है, तभी तो आप विश्वास प्रस्ताव ला रहे हैं।
इस समय हम मौजूद हैं दिल्ली की पटपड़गंज विधानसभा में, जहां से उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया चुन करके गए थे। और ये एक दिल्ली का सरकारी स्कूल है, government senior boys higher secondary school Vinod Nagar. और जिस शिक्षा मॉडल की बात पिछले कई दिनों से चल रही है, पूरी दुनिया के अंदर महिमा मंडन किया जा रहा है दिल्ली के शिक्षा मॉडल का, और इसी को लेकर हमारे साथ मौजूद है यहाँ के सामाजिक कार्यकर्ता VinodBachheti। आइए उनसे बात करते हैं और पूछते हैं कि जो मनीष सिसोदिया खुद शिक्षा मंत्री हैं, जिस शिक्षा मॉडल को लेकर के पूरी दुनिया में प्रचार प्रसार करते हैं, आखिरकार खुद उनके विधानसभा में वो शिक्षा मॉडल किस तरह से काम कर रहा है। मनीष सिसोदिया इस समय चाहे गुजरात चुनाव हो चाहे हिमाचल चुनाव हो, वहां पर दिल्ली के शिक्षा मॉडल को लेकर बात कर रहे हैं। और वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आज बहुत संगीन आरोप लगाए गए हैं मनीष सिसोदिया पर और aam aadmi party सरकार पर। तो इस स्कूल के शिक्षा मॉडल को लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, ये दिल्ली के पटपड़गंज विधानसभा का उसका ये स्कूल है जिसकी ये पूरी दुनिया में बात करते हैं कि देखिए हमारा शिक्षा का मॉडल क्या है। और ये विनोद नगर है, विनोद नगर के स्कूल है। आप देख सकते हैं कि स्कूल के पीछे एक ये नाला है पीडब्ल्यूडी का, कितना गंदा नाला है ये, और कितनी स्थिति खराब है, इसका बच्चों के हेल्थ के ऊपर कितना इफेक्ट पड़ेगा। ये पर्दे के पीछे का हाल है जो ये लोग नहीं दिखाते। ये तो केवल इस तरह के पोस्टर होर्डिंग दिखाते हैं कि देखिए जी कितने बिल्कुल चमकदार है, लेकिन अंदर की स्थिति जिस तरह से केवल बिल्डिंगों में पोस्टर मतलब टाइल्स है, रंगाई है, पुताई है, अंदर की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब है। जो मटेरियल यूज़ हुआ है वो बिल्कुल जीरो है।
पर अगर बात की जाए तो BJP की तरफ से कहा जा रहा है कि चौबीस सौ कमरे बनने थे, लेकिन उसके बाद बहत्तर सौ कमरे इन्होंने बढ़ा करके जो है aam aadmi party सरकार ने बनाने की कोशिश की और उसमें भी चार हजार ही बन पाए। तो ये जो खुलासा BJP ने किया है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
नहीं देखिए, बिल्कुल कहीं ना कहीं मैंने कहा था कि नहीं, देखिए जो इन्होंने साढ़े सात साल पहले जो कहा था कि हम टोटल जो है वो करीबन 500 नए स्कूल बनाएंगे, आप आरटीआई की रिपोर्ट में एक भी नया स्कूल किसी नई ज़मीन पे नहीं बना। हाँ, स्कूलों के ऊपर इन्होंने टीन सेट करके इन्होंने कमरे बनाए हैं जो 300 स्क्वायर मीटर के हैं और जिनकी लागत करीबन जो इनके रिकॉर्ड के हिसाब से करीबन 25 से लेकर 26 लाख आ रही है। लेकिन अगर आप नॉर्मली देखें तो एक कमरे की जो कीमत होती है वो 4 से 5 लाख आती है, लेकिन जो इनको जो इन्होंने जो जो बेसिकली जो है इनके हिसाब से वो 25 से 26 लाख है। वो एक बहुत बड़ा मतलब जो घोटाला है जो इन कंस्ट्रक्शन में स्कूलों में, वो भी जिस तरह शराब का एक बड़ा घोटाला, उसी तरह एजुकेशन में कंस्ट्रक्शन का भी एक बहुत बड़ा घोटाला है।
यहाँ पर साथ में बोला गया था 500 स्कूल के साथ कि 20 कॉलेज खोले जाएंगे। एक स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी को लेकर कहा गया था कि दिल्ली के अंदर ऐसी स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी खुलेगी जिसमें देश भर से आकर के जो स्पोर्ट्स प्लेयर हैं जो इस समय पढ़ रहे हैं वो आकर के जो है शिक्षा ग्रहण कर पाएंगे। वो कहाँ पर जो है खुलने को दिख रही है, यहाँ पर कहाँ पर बनाई गई है?
देखिए, इनके जो इन्होंने स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी बनाई उसके वीसी इन्होंने अपॉइंट कर दिया है, लेकिन अभी एक इंटरव्यू में वीसी से पूछा भाई कि आपका मेन कहाँ बिल्डिंग है, उन्होंने कहा भाई मुझे पता नहीं, मेरे को तो टेम्परेरी इन्होंने यहाँ मुझे बिठा रखा है। तो सारा जो चाहे वो यूनिवर्सिटी हो, स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो बीस कॉलेज हो, चाहे वो बीस स्कूल हो, सारे पेपरों में है, ज़मीन पे कुछ नहीं है। जो पुराने स्कूल, जो पहले पिछले 25-30 साल पुराने स्कूल हैं, उन स्कूलों में कुछ स्कूलों में इन्होंने टाइल रंगाई पुताई कर दी है और केवल अपने होर्डिंग देखे, जैसे देखें किस तरह के कलरफुल डिजिटल, ये देखें टाइलों पे अपनी फोटो इन्होंने चमका करके इस तरह से ये इन्होंने लगा दी है, बाकी कुछ नहीं है, हकीकत जीरो है। आप ये लगे कि देखें दिल्ली में इस टाइम बारिश के बाद हर साल क्या है, दिल्ली में डेंगू की बहुत बड़ी बीमारी होती है। आप लगे नाले, ये पीडब्ल्यूडी के नाले, Delhi Government के पीडब्ल्यूडी के नाले हैं, ये नाले साफ नहीं है, इनमें डेंगू के मच्छर हैं, कितने बच्चों की हेल्थ पे इफेक्ट पड़ेगा। ये दिल्ली के मुख्यमंत्री और दिल्ली के उप मुख्यमंत्री केजरीवाल जी को बिल्कुल भी चिंता नहीं है कि बच्चों के हेल्थ के ऊपर कितना इफेक्ट पड़ेगा। लेकिन ये लोग शिक्षा के मॉडल की बात करते हैं, ये लोग न्यूयॉर्क जैसे टाइम्स में पैसे दे करके एड छपाने के लिए पैसा है, लेकिन पीडब्ल्यूडी के डिपार्टमेंट को कह के इन नालों को साफ सफाई करने का इनके पास समय नहीं है। ये लोग हवा में उड़ रहे हैं, जमीन बिल्कुल जीरो है, हकीकत में बिल्कुल ये लोग जीरो हैं। और इन्होंने एजुकेशन के नाम पे आप पूछिए कि स्कूल में पिछले साढ़े सात में ए साढ़े सात साल में एक लाख बच्चे ने दिल्ली के सरकारी स्कूलों को छोड़ा है। दिल्ली के स्कूलों का जो रिजल्ट है वो पूरे देश में दसवें बारहवें नंबर पे है। ये अपने आप भी खुद ही अपनी छाती पीटते रहते हैं कि जी हम इसमें नंबर वन है, नंबर वन है। ये केवल झूठ है। जो हकीकत देखिए हम आपको दिखा रहे हैं, आपके सामने देखिए कि स्थिति क्या है, ये हकीकत है।
एक और अनुमान यहाँ पर लगाया जा रहा है, जैसे गौरव भाटिया ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि तिरपन फीसदी ज़्यादा जो है अनुमान लागत लगाई गई, 326 करोड़ रुपए ज़्यादा इसमें लगाए गए। जो शिक्षा मॉडल की बात की जाती है उसमें 326 करोड़ रुपए इस तरह से एक्स्ट्रा लगाना, इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
नहीं, बिल्कुल देखिए, एक जो 300 स्क्वायर, स्क्वायर फीट जो एक रूम्स होता है, क्लासरूम जो साइज बनता है, उसकी कॉ-, कॉस्ट कितनी होगी? देखिए आज क्लासरूम में क्या होता है, विंडोज होती है, कंस्ट्रक्शन होती है, 4-5 लाख रुपए में एक अच्छा क्लासरूम तैयार हो सकता है। इनके बजट के जो इनका, इनका जो बजट पास हुआ है, जिसमें एक बहुत बड़ा घपला हुआ, करीब 25-26 लाख रुपए, कहीं पर कुछ कमरे तो इन्होंने 28-28 लाख के दिखाए। और दूसरा देखिए, जब रूम्स, ये जो बारह, बारह हजार से ज्यादा ये रूम्स की बात कर रहे हैं, टॉयलेट जो इनके टॉयलेट है उनको भी क्लासरूम दिखा दिया। टॉयलेट्स में उसकी क्या कॉस्ट होती होगी, लेकिन क्लास जो 25-25 लाख रुपए के एक एक टॉयलेट के हिसाब से इन्होंने कमरे बना करके बजट में पास कर दिए। और केवल कंस्ट्रक्शन जो कंपनियां हैं उनसे मिली भगत के कारण है, उनको मिली भगत के जो सर, जो जनता का जो टैक्स का पैसा है, जो दिल्ली के डेवलपमेंट के लिए जो पैसा था, वो पैसा इन्होंने इस तरह से अनाप शनाप इन्होंने इन, इन ठेकेदारों को दिया। इनके ठेकेदारों से क्या सेटिंग है, क्या लेन देन है, ये हमें नहीं पता, लेकिन एक बहुत बड़ा भ्रष्टाचार एजुकेशन में भी हुआ है।
देखिए, अगर बात की जाए एजुकेशन मॉडल की, उसके अलावा और भी बड़े आरोप aam aadmi party सरकार पर लगाए गए हैं। रेन वाटर हार्वेस्टिंग को लेकर के कहा गया है कि इसमें जो है 860 करोड़ रुपए की लागत आनी थी, 990 करोड़ रुपए सैंक्शन हुए और जो पैसा लगाया गया, जो पैसा दिया गया aam aadmi party की तरफ से, वो 1360 करोड़ रुपया दिया गया। तो ये 400 करोड़ से ज्यादा पैसा ये क्यों दिया गया aam aadmi party की तरफ?
बिल्कुल देखिए, जो नौ, नौ सौ करोड़ रुपए का बजट जो था, जो, अ, गवर्नमेंट्स के, अ, जो इनका जो टेंडर जब पास हुआ, और आपने 900 करोड़ में, ठीक है, आपने जब टेंडर में कहा कि भाई 900 करोड़ से ज़्यादा है, तो लेकिन 900 करोड़ की जगह आपने 1300 करोड़ रुपए क्यों दिया? इसके ऊपर जांच होनी चाहिए। और आप ये देखिए कि जो रेन हार्वेस्टिंग जो है वो कितना बना, जो पैसे दे दिए सब कुछ करे, जिस तरह से स्कूलों की बात करें पैसे दे दिए लेकिन हुआ कुछ नहीं। दिल्ली जल बोर्ड में उसी तरह जो 43,000 करोड़ रुपए का जो दिल्ली जल बोर्ड का है कि जो दिल्ली की 1799 कॉलोनियों को जो हर घर में नल से जल जाएगा, वो भी गंगा जल जाएगा। जब पता चला कि करीबन 400 कॉलोनियों में ही मतलब इस तरह की वहाँ मतलब जो सिविल लाइन जा चुकी, सिविल लाइन गई, बाकी कॉलोनी में नहीं गया, लेकिन पैसे का कोई हिसाब नहीं। पता चला कि 26,000 करोड़ रुपए का हिसाब ही नहीं है। ये दिल्ली सरकार के ऑडिट रिपोर्ट में है। वो एक और बड़-, बड़ा घपला दिल्ली जल बोर्ड का आएगा, डीटीसी का घोटाला आएगा। तो जिस डिपार्टमेंट को हम लोग करेंगे, खोलेंगे, उस जिस डिपार्टमेंट की आप फाइलें खोलिए, सब फाइलों में कहीं ना कहीं इनको भ्रष्टाचार आएगा। हम दिल्ली के गवर्नर विनय सक्सेना जी का बहुत आभारी है कि उन्होंने भी दो दिन पहले एक स्टेटमेंट मैंने उनको न्यूज़पेपर में पढ़ रहा था, उन्होंने कहा कि भाई जो भी फाइलें दिल्ली सरकार के पास मेरे पास आएंगी, अगर उनमें मुख्यमंत्री के साइन होंगे तो ही मैं साइन करूंगा, नहीं तो मैं साइन नहीं करूंगा। हुआ क्या अब तक कि दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी इतने तेज आदमी हैं, इतने, इतने मतलब स्मार्ट हैं कि वो सारे जो भ्रष्टाचार हुए हैं उनमें कहीं भी उनका नाम नहीं है, क्योंकि साइन उन्होंने कहीं किए नहीं। भाई दिल्ली का, दिल्ली का मुख्यमंत्री एक ऐसा मुख्यमंत्री पूरे देश में कि जो मुख्यमंत्री तो है लेकिन अधिकार कुछ भी नहीं है अपने पास, सारे अधिकार अपने मंत्रियों को बांट रखे, सारे भ्रष्टाचार की जिम्मेदारी उनको दे के भाई तुम करिए, और कमाई कौन है? मुख्यमंत्री जी है। ये जो शराब कंपनी से पैसा किसने लिया? मुख्यमंत्री जी ने। साइन किसके हुए? मनीष सिसोदिया जी के। उसी तरह चाहे जल बोर्ड का घोटाला हो, चाहे डीडीसी का घोटाला हो, चाहे आप स्कूल की कंस्ट्रक्शन का घोटाला हो, मुख्यमंत्री जी का अपने नाम कहीं नहीं।
यही आपने बात की उपराज्यपाल विनय कुमार सक्सेना की। aam aadmi party की तरफ से दिल्ली विधानसभा में पूरी रात भर वो हंगामा करने वाले हैं। उनका कहना है कि उन्होंने 1400 करोड़ रुपए का घोटाला किया है, तो अब उल्टा आरोप एलजी विनय कुमार सक्सेना पर जा रहा है कि 1400 करोड़ के उसमें उनको जो है इस्तीफा दे देना चाहिए।
देखिए, ये तो केवल दिल्ली का मुख्यमंत्री लोगों का ध्यान भटकाने के लिए है ना, ये सब कुछ कर रहे हैं। रोज कुछ न कुछ नई कहानी सुना लेते हैं। कभी कहते हैं जी मेरे एक एक विधायक पे, मेरे विधायक को खरीदने के लिए बीस बीस करोड़ ले जा रहे हैं, आठ सौ करोड़ रुपए कहीं इकट्ठे कर रखे हैं। कभी वो रोज नई कहानी वो आज बनाने में लगे हैं, वो केवल लोगों का है। दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal जी से हम केवल इतना कहना चाहेंगे कि दिल्ली की जनता ये पूछना चाहती है कि जो आबकारी नीति में ये जो आपने एक सौ चवालीस करोड़ रुपया जो लाइसेंसिंग फीस थी जो आनी थी दिल्ली की, जो दिल्ली के डेवलपमेंट के लिए, दिल्ली के विकास के लिए आनी थी, वो आपने क्यों माफ किया? नंबर एक। दूसरा, जिस, अ, सर, जो अब तक जो, जो शराब का डिस्ट्रीब्यूशन हमेशा सरकार अपने पास रखती थी, आपने जो शराब की मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों को क्यों दिया? शराब की कंपनियां ही शराब बना रही है, वही होलसेलर है, वही रिटेलर है। कल किसी शराब में कोई कमी आ गई तो स-, उनकी जांच पड़ताल भी कंपनियां, कंपनियां करेगी। तो सब कुछ आखिरी किसके दबाव में किया और ये दबाव में कितना पैसा आपने लिया? जब तक आप arvind kejriwal जी वो खुलासा नहीं करेंगे तब तक आप कुछ भी बोल लीजिए कि हम लोग गवर्नर जी दिल्ली के उपराज्यपाल का इस्तीफा लें, हम लोग इनका इस्तीफा लें, उनका लें, इससे बहकावे नहीं। दिल्ली की जनता अब इन समझ गई है, दिल्ली के उप मुख्यमंत्री को इस्तीफा देना होगा। arvind kejriwal जी, जो आपने भ्रष्टाचार किया है, दिल्ली की जनता आपको समझ गई है और इन सब चीज़ों से नहीं कुछ भी मतलब आप पल्ला नहीं झाड़ सकते। आपकी चोरी पकड़ी गई है, आपने बहुत बड़ा भ्रष्टाचार किया। अब तक दिल्ली के इतिहास में इससे बड़ा भ्रष्टाचार नहीं हुआ अर्जुन जी।
बासठ विधायक होने के बावजूद यहाँ पर विश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है arvind kejriwal की तरफ से विधानसभा के अंदर। वो कह रहे हैं कि मैं अपना शक्ति प्रदर्शन दिखा रहा हूँ कि मेरे जो एमएलए हैं, विधायक हैं, कितने कट्टर ईमानदार हैं। ये कट्टर ईमानदार शब्द का भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल पिछले कई दिनों से हो रहा है और बोला जा रहा है कि BJP का ऑपरेशन लोटस फेल हो गया, इसीलिए मैं ये जो है यहाँ पर अब विश्वास प्रस्ताव विधानसभा के अंदर।
नहीं, ये बताइए, विस्तार जो विश्वास प्रस्ताव के लिए किसने कहा? ना गवर्नर ने कहा, ना राष्ट्रपति जी ने कहा, अपनी मर्जी से कुछ भी करने। आपके सत्तर में से बासठ आपके विधायक हैं, आपको किससे डर लग रहा है? आपको क्या अपने विधायकों पे विश्वास नहीं है? इसका मतलब तो यही लग रहा है कि आपके जो साथ के जो विधायक हैं उन पे आपको विश्वास नहीं है, तभी तो आप विश्वास प्रस्ताव ला रहे हैं। आज आप उनको रात भर आप कह रहे हैं कि भाई आप दिल्ली विधानसभा में लोग आज रात भर मतलब रात भर रुकेंगे। आखिरी arvind kejriwal जी को लग रहा है कि ये चोरी जो मेरी पकड़ी गई है, उस चोरी से मेरे लोगों में भी मेरे प्रति जो विश्वास कम हो गया है, और केवल वो इसलिए, और कुछ नहीं है।
मनीष सिसोदिया ने एक ट्वीट किया है और उसमें कहा है कि अब जो है जाकर के मेरे लॉकर अब चेक किए जाएंगे, CBI मेरे लॉकर जो है चेक करने वाली है और जो चौदह घंटे पूछताछ मेरे से हुई थी उसमें कुछ खुलासा हुआ नहीं था, कुछ मिला नहीं था, अब ये दोबारा आ रहे हैं जांच करने के लिए, इनका स्वागत है।
देखिए, केवल ये लोगों का ध्यान भटकाने के लिए लोगों का है और कुछ नहीं है जी। ये रोज कंफ्यूजन के लिए, कंफ्यूज पैदा करने के लिए, रोज नई कहानी बनाना, रोज नई कहानी बनाना। लेकिन जनता ये चाहती है, मनीष जी आप ये बताएं कि एक सौ चवालीस करोड़ रुपया ये आपने क्यों माफ किया, जो दिल्ली का टैक्स था, जो इनको दिल्ली के डेवलपमेंट के लिए था। आप सीधे सीधे जो आपकी शराब नीति है उसके ऊपर आप एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करिए और दिल्ली की जनता को हकीकत और सच्चाई बताइए। आप रोज ट्वीट नया करेंगे, आप रोज कॉन्फ्रेंस, मतलब देखिए आज दिल्ली aam aadmi party की रोज दिन में दस बार इनकी मतलब इनकी पीसी होती है, दस बजे ये लोग खुद अपने वीडियो बना के शेयर कर रहे हैं। ये केवल बौखलाहट है, ये केवल इनकी जो ये जो भ्रष्टाचार, ये इनके अंदर के जो डर है, जो इनके अंदर की चोरी है, वो नजर आ रही है और कुछ नहीं है जी।